असलाम लेकुम दोस्तों आजिर हों एक नहीं वीडियो के साथ अगर आप Android यूजर है और आपका जो Android का Power On Off का बटन है वो लूज हो गया है या आप स्क्रीन को On Off करने के लिए ये Power On का बटन यूज करते हैं तो हम आपको बताएंगे ऐसी एप्लिकेशन जिसमें आप इस तरह डबल टैब करके अपनी स्क्रीन को On या Off कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी हम आते हैं अपनी वीडियो की तरफ इस एक्लिकेशन को इंस्टाल करने के लिए आपने एपने मुबाईल का Play Store ओपन कर लेएं और ये Play Store मैंने ओपन कर लिए यहाँ पे आपने लिखना है double tap screen on off यह application जो आप यह उंगली वाली जो application है जो उपर है सबसे यह आपने install करनी है, मैं आपको दुबारा दिखा देता हूँ application का नाम double tap screen on off application का नाम है, यह अभी आगी है यह आपने install कर लेनी है यह application सिरफ अडाई हम भी किया है और अभी हम यह install कर लेते हैं यह installing start होगी है application इंस्टाल होने के बार मैं आपको इसका तरीका कार भी बता दूँगा आपने इसे किस तरह इस्तमाल करना है बहुत ही मज़े की application है मैं भी use कर रहा हूँ यह application और जो आजकल vivo के mobile phone आ रहे हैं तो यह auto होता है लेकिन something या दूसरे mobile phone है उनमें यह application करनी पड़ती है इंस्टाल अभी हमारी application डाउनलोड होगी है अभी इसे open कर लेता हूँ मैं इने open कर लिया इसे सबसे पहला option जो double tap to lock enable इस पर आपने click करना है उसके बाद allow now यह इस पर click करना है click करने के बाद यह accessibility open होगी अभी आपने यहां से accessibility में से आपने double tap को on कर लेना है double tap lock को उसके बाद आपने वापस जाना है और फिर allow now पे दुबारा click करना है जो नीचे है इसे active कर देना है अभी application मुकमल करना से install होगी अब back जाके आप double tap यूज़ करके अपनी screen को on off कर सकते है